स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel mummy's recipe में। आज मैं लेकर आई हूँ घर पर पनीर बनाने की बहुत आसान विधि। घर पर पनीर बनाने के लिए मैंने भगोना ले लिया है और भगोने में डाल दिया है दो चम्मच पानी। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक litre दूध। मैंने भगोने में दो चम्मच पानी शुरू में डाल दिया था, इससे हमारा दूध लगता नहीं है तले में और हमारा पनीर बनेगा एकदम सॉफ्ट। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि एक litre दूध से कितना पनीर बनेगा। इसके लिए आप मेरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। अब दूध को मैंने बीच बीच में हिला लिया है। देखिए, दूध हमारा उबलने लगा है। फिर एक बार मैंने और जो साइड में मलाई लगी है, इसको भी बीच में कर लिया है। अब दूध उबल चुका है तो गैस बंद कर दी है और पाँच मिनट के लिए इसको रख दिया है। एकदम खोलते दूध को नहीं फाड़ना है। और दूध फाड़ने के लिए मैंने आज लिया है दो चम्मच Vinegar और दो चम्मच पानी, यानी कि आधा पानी और आधा Vinegar. अब ये Vinegar और पानी के मिक्सर को थोड़ा थोड़ा करके हमें थोड़ा थोड़ा करके दूध में डालते हुए इसे फाड़ना है। एक साथ पूरा मिक्सर बिल्कुल ना डालें। आप देखिए दो से तीन बार में मैंने थोड़ा थोड़ा डालते हुए फाड़ लिया। अब इस दूध को लगातार हिलाते रहूँगी दो मिनट तक। इससे हमारा दूध बहुत अच्छा फट जाएगा और पनीर बनेगा एकदम सॉफ्ट। बिल्कुल मार्केट जैसा आज पनीर मेरा बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए मैंने इसको हिला लिया है। आप दूध को फाड़ने के लिए नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको करते हैं छानने की तैयारी। एक कॉटन का कपड़ा मैंने ले लिया है, आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। और, और कोशिश करें कॉटन का कपड़ा ही लें, इससे हमारा दूध अच्छा छनता है। और सारे दूध को मैंने कपड़े में डाल लिया है। अब इस पनीर को तीन से चार बार गर्म पानी में डिप कर लिया है। इससे हमारा पनीर सारा एक जगह पर इकट्ठा हो जाएगा। अब इस पानी को भी मिलना फेंकें, या तो आप इसे सूप बनाने में यूज़ कर लें या इससे आटा मल लें। अब देखिए इस पनीर में मैं ठंडा पानी डाल दूँगी ऊपर से, एकदम ठंडा ठंडा पानी आप इसमें डालें, इससे हमारा पनीर बनेगा एकदम सॉफ्ट। अगर आपने गर्म पनीर को ही ऐसे दबा कर रख दिया तो हमारा पनीर थोड़ा टाइट बन जाएगा। अब तीन से चार बार इसको अच्छे से डिप कर लिया मैंने और देखिए हाथ से ऐसे दबाते हुए आ, सारे पनीर को एक जगह पर इकट्ठा कर लिया है। अब पनीर को हाथ से इकट्ठा करते हुए इसको मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है, एक प्लेट के ऊपर इसको रख लिया है और ऐसे ऊपर से कपड़ा फोल्ड करते हुए ऊपर से कुछ वेट रख दूँगी। आधे घंटे के लिए मैंने इसे रख दिया है और आधे घंटे बाद देखेंगे हमारा कितना अच्छा पनीर बनकर तैयार हुआ है, एकदम सॉफ्ट, बिल्कुल मार्केट जैसा आज पनीर बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए कितना सॉफ्ट।
मैं आपको पास से दिखाती हूँ। बहुत सॉफ्ट पनीर बनकर तैयार हुआ है। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, एकदम फ्री है। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, इससे आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगी। ये देखिए कितना सॉफ्ट पनीर बनकर तैयार हुआ है, एकदम बाजार जैसा। और जैसा मैंने कहा था, आज एक किलो दूध में मेरा डेढ़ सौ ग्राम पनीर बनकर तैयार हुआ है।
आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, I really appreciate your time.